नमस्कार, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है एक बार फिर से। उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा की जो डेट है वो अनाउंस हो चुकी है। परीक्षा आपकी बहुत जल्द होने वाली है। ऐसे में सबसे बड़ी समस्या है कि किस तरीके से टारगेटेड क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए। तो देखिए साथियों, सबसे बड़ी ज़रूरी है कि हम इस समय जो रिलेवेंट जो टॉपिक्स है या जो रिलेवेंट क्वेश्चंस हैं जो हमारे परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है उसको सॉल्व किया जाए। लेकिन आप देखिएगा, कई बार ऐसा देखा गया है कि यूपीपी में जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो अक्सर उनका पैटर्न बिल्कुल एक जैसा होता है और पिछले कई परीक्षाओं में एक जैसे ही प्रश्न पूछे गए हैं। तो इसलिए सबसे पहले आप लोगों के लिए जो है विगत वर्षों के जितने भी प्रश्न हैं उसका हम लोग सॉल्व पेपर लेकर के आए हैं और आप कोशिश करेंगे कि सारे पेपर को हम लोग अच्छे से सॉल्व करेंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो लौसा और मौसा का जो हमारा टॉपिक है ये हम लोग कवर करेंगे और इसी के साथ अनुपात एवं समानुपात के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं लास्ट ईयर एग्जाम में, जितने तरह के सवाल पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों का हम अभ्यास करेंगे। तो आइए बिना किसी विलंब किए आज का ये जो सॉल्व पेपर है उसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिएगा बच्चों, सबसे <coughs> पहला जो सवाल हमारे पास आके आ रहा है, यदि दो संख्याओं के महत्तम समापवर्तक और महत्व लघुत्तम समापवर्त यह वर्त्य होता है, याद रखिएगा यह वर्त्य होता है, समान है तो वह निश्चित रूप से संख्याएँ होंगी। तो देखिएगा कभी भी अगर कभी दो ऐसी संख्याएँ हैं जिनका मौसा और लौसा ये दोनों क्या है, बराबर हैं, तो आप बिल्कुल याद रखिएगा कि उस कंडीशन में ये तभी हो सकता है जब दोनों संख्याएँ क्या हों, बराबर हों। याद रखिएगा ऐसा ये तभी हो सकता है जब दोनों संख्याएँ क्या हो, दोनों संख्याएँ क्या हो जाए, आपकी बराबर हो जाए, तब जाकर के हम कह सकते हैं कि मौसा और लौसा दोनों आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो पहले का ऑप्शन हमारा कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए ध्यान से, दो संख्याओं का लौसा और मौसा क्रमशः दो सौ बावन है, तो आपने एक फार्मूला पढ़ा है कि लौसा अगुणे मौसा बराबर आपका होता है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। ये फार्मूला आपने पढ़ा है और ये फार्मूले के आधार पे बहुत सारे सवाल हमारे लगने हैं। तो देखिएगा मौसा और लौसा हमको पता है, मौसा कितना पता है दो सौ बावन, लौसा कितना पता है, लौसा पता है दो सौ बावन, मौसा कितना पता है अट्ठारह पता है। तो पहली संख्या देखिए यहाँ पे दिया है दोनों संख्याओं के बीच का अंतर कितना है नब्बे है, तो मान लिया कि एक संख्या उसमें से यक्स है तो दूसरी संख्या क्या होगी, यक्स प्लस नब्बे हो जाएगा, क्योंकि दोनों संख्याओं के बीच का जो अंतर है वो कितना है आपका नब्बे है। तो यह एक द्विघात समीकरण बनेगा बच्चों, द्विघात समीकरण बनेगा, यानी अट्ठारह गुणे दो सौ बावन बराबर यहाँ पे यक्स का गुणा करेंगे तो यक्स पे घात दो धन नब्बे यक्स। आप सबको एक तरफ लेके आइए तो यक्स पे घात दो धन नब्बे यक्स माइनस अट्ठारह गुणे दो सौ बावन बराबर जीरो। अब यहाँ पर हमको इसका गुणनखंड करना है, ठीक है।
अब 18 गुणे जो दो सौ बावन है इसको हम इस तरीके से तोड़ेंगे कि अब ये इस तरीके से हम इसको तोड़ें कि इन दोनों को जोड़ने पर या घटाने पर कितना मिल जाए, नब्बे मिल जाए। तो 18 और 126, एक सौ दो सौ बावन को क्या लिख सकते हैं, 18 गुणे दो सौ बावन को हम लिख सकते हैं क्या, 126 गुणे दो। 18 और 2 को एक साथ कर दो, कितना हो जाएगा, अठारह दूना छत्तीस गुणे एक सौ छब्बीस, और 126 में से हम 36 घटाएंगे तो हमें कितना मिल जाएगा, 90 मिल जाएगा। तो यहाँ पर वो युग्म हमको मिल चुका है जिसकी मदद से हम 90 प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए 18 गुणे दो सौ बावन बराबर कितना हो गया, जीरो। तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, हम इसको 90 को लिख सकते हैं एक सौ छब्बीस माइनस छत्तीस गुणे एक्स माइनस अट्ठारह गुणे दो सौ बावन बराबर कितना हो गया, जीरो। अब ब्रैकेट को तोड़ दीजिए, यक्स स्क्वायर धन एक सौ छब्बीस यक्स माइनस छत्तीस यक्स माइनस अट्ठारह गुणे दो सौ बावन बराबर जीरो। यहाँ क्या कॉमन होगा, यक्स कॉमन हो जाएगा, कितना बचेगा, यक्स धन एक सौ छब्बीस। यहाँ क्या कॉमन होगा, छत्तीस, कितना बचेगा, यक्स धन एक सौ छब्बीस बराबर जीरो। एक बात याद रखिएगा कि जैसे यहाँ पर जो पहला गुणनखंड हमको मिलता है, दूसरा गुणनखंड भी बिल्कुल वही मिलता है, तो हम जल्दीबाजी में बिल्कुल कर सकते हैं कि यहाँ पर एक गुणनखंड हमारा क्या मिल गया, यक्स माइनस छत्तीस मिल गया, और दूसरा गुणनखंड क्या मिला, यक्स धन एक सौ छब्बीस बराबर जीरो। तो यहाँ पर यक्स के दो मान मिलेंगे, एक तो छत्तीस मिल गया और एक क्या मिला, माइनस एक सौ छब्बीस। तो माइनस एक सौ छब्बीस वाले अगर हम वैल्यू को अग्राह्य मान लेते हैं तो हमारा जो आंसर होगा वो यक्स बराबर क्या होगा, छत्तीस हो जाएगा। यानी बच्चों हमारी जो पहली संख्या क्या हो गई, पहली संख्या कितनी हो गई, छत्तीस हो गया, और दूसरी संख्या हमारी कितनी हो जाएगी, तो दूसरी संख्या छत्तीस में हम नब्बे जोड़ देंगे क्योंकि नब्बे का अंतर आ रहा था, तो कितना हो गया, एक सौ छब्बीस हो गया। क्लियर है। अब हमको क्या निकालना है, इन दोनों का योगफल निकालना है। तो छत्तीस और एक सौ छब्बीस को अगर हमने जोड़ दिया तो यह हमारा आंसर कितना हो जाएगा, वन सिक्सटी टू हो जाएगा। हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर हमारा क्या सही है, बी सही है। ठीक है, उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। चलिए अगला प्रश्न लोग देखते हैं, चार हज़ार बावन और बारह हज़ार पाँच सौ छिहत्तर का लौसा क्या होगा। देखिएगा, कभी भी याद रखिएगा मौसा क्या होगा, माफ़ करिएगा। वैसे तो लौसा और मौसा निकालने के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन कभी भी याद रखिएगा अगर बड़ी संख्या होता है, यानी कि बड़ी संख्याओं का अगर मौसा निकालना होता है तो हमेशा कोशिश करिएगा कि भाग विधि के द्वारा हम उनका मौसा निकालें। तो यहाँ पे देखिएगा चार हज़ार बावन आपकी छोटी संख्या है, बारह हज़ार पाँच सौ छिहत्तर आपकी बड़ी संख्या है। तो बारह हज़ार पाँच सौ छिहत्तर में चार हज़ार बावन से भाग देंगे तो कितनी बार में भाग जाएगा, तीन बार में भाग जाएगा। तो तीन दूना छः, तीन पच्चे पंद्रह और तीन चौक को बारह, छः में से छः घटाएंगे ज़ीरो, सात में से पाँच जाएगा दो, पाँच में से एक जाएगा चार, दो में से दो जाएगा ज़ीरो, एक में से एक जाएगा ज़ीरो, कितना बचेगा चार सौ बीस। अब वापस हम क्या करेंगे, चार सौ बीस से भाग देंगे, कितने में भाग देंगे, तो चार हज़ार बावन में भाग देंगे, कितनी बार में भाग जाएगा, तो देखिएगा चार दहा में चालीस, लगभग नौ बार में भाग जाना चाहिए। तो नौ सुनाई सुन, नौ दुनिया अट्ठारह का आठ हाथ में आए एक, नौ चौको छत्तीस और एक कितना हो जाएगा सैंतीस। घटाइए, दो, पंद्रह में से आठ जाएगा सात, और यहाँ पे कितना बचेगा नौ नौ में से सात जाएगा दो, कितना हो गया दो सौ बहत्तर। अब फिर से दो सौ बहत्तर में से भाग दीजिए, चार सौ बीस में एक बार में भाग जाएगा दो सौ बहत्तर, दस में से दो जाएगा आठ, <coughs> ग्यारह में से सात जाएगा चार, यहाँ कितना बचा एक, एक सौ अड़तालीस हो गया। अब एक सौ अड़तालीस से भाग देंगे दो सौ बहत्तर में एक बार में भाग जाएगा तो एक सौ अड़तालीस, बारह में से आठ जाए कितना बचेगा चार, और यहाँ पे कितना छः में से चार जाएगा दो, और दो में से एक जाएगा एक सौ चौबीस। फिर एक सौ चौबीस से भाग दीजिए एक सौ अड़तालीस में कितने बार में भाग जाएगा, एक बार में भाग जाएगा, तो आठ में से चार जाएगा चार, चार में से दो जाएगा दो, कितना हो गया चौबीस। अब ये आपका हो गया एक सौ चौबीस, कितने बार में भाग जाएगा चौबीस पच्चीस एक सौ बीस, कितना बचेगा आपका चार। तो यहाँ पे चार आपका हुआ, फिर चार से चौबीस में भाग दीजिए कितना होगा चार छक्के चौबीस। तो यहाँ पर देखिएगा अंतिम जो हमारा भाजक है वो कितना आ रहा है चार है, यानी कि जो हमारा इसका मौसा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा आपका चार हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में इसी तरीके से है, ये आपको चार सौ छप्पन और दो सौ चार का मौसा निकालना है। तो चार सौ छप्पन और दो सौ चार का आपको मौसा निकालना है तो आप भाग विधि से निकाल सकते हैं। दो सौ चार से चार सौ छप्पन में भाग दे दीजिएगा, कितनी बार में भाग जाएगा, दो बार में जाएगा। तो दो चौक को आठ, दो सुनाई सुन, दो दूना कितना हो जाएगा चार, घटाइए सोलह में से आठ जाएगा आठ, यहाँ पे इतना बचा चार, अड़तालीस हो गया। अब हो गया दो सौ चार। तो इसको आप पचास अगर मानते हैं तो लगभग चार बार में भाग जाना चाहिए। <clears throat> तो चार बाटे बत्तीस और सॉरी सॉरी तो चार में भाग जाना चाहिए, गुणा कर दीजिए, चार आठ बत्तीस का दो हाथ में आए तीन, चार चौको सोलह तीन उन्नीस, कितना होगा एक सौ बानवे। तो यहाँ से घटाएंगे तो चार में से दो जाएगा दो और दस में से नौ जाएगा, कितना बचेगा आपका एक बचेगा बारह। फिर अड़तालीस में भाग देंगे तो बारह चौको कितना हो गया अड़तालीस। ठीक है, हमारा भाजक कितना आ गया बारह, यानी कि इसका हमारा सॉल्यूशन कितना हो जाएगा बारह। ठीक है, आपको समझ में आया होगा। अच्छा, एक दूसरा तरीका भी लगाने का है, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिएगा चार सौ छप्पन और दो सौ चार है, आपको ये सोचना है कि ये दोनों संख्याएं किस संख्या से कट जाएगी। तो देखो स्पष्ट है, ये छः ये चार है तो दो से कट ही जाएगा, दो दूना चार, दो दूना चार, दो अठे सोलह, दो एक कम दो, दो दूना चार। फिर से देखो ये इसका इकाई का अंक आठ है, इसका इकाई का अंक दो है, तो फिर से जाहिर सी बात है कि दो से कट जाएगा बच्चों। तो दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो चौको आठ, दो पच्चीस दस, दो एक कम दो। अब देखो अब ये किस संख्या से कटेगा, तो अब देखो ध्यान से, अब इसके पदों को अगर जोड़ेंगे, अंकों को जोड़ेंगे तो चार एक पाँच और एक छः होगा, ये तीन से कट जाएगा, पाँच और एक छः तीन से भी कट जाएगा, तो तीन पच्चे पंद्रह और सॉरी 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 तीन त्रिक का नौ और तीन आठे चौबीस, और यहाँ पे कितना होगा, तीन एकम तीन सत्ते इक्कीस। तो यहाँ पे सत्रह एक अभाज्य संख्या मिल गया, यानी कि अंठावन और सत्रह अब किसी संख्या से नहीं कटते हैं। तो बाएँ तरफ जो ये गुणनखंड हमको मिलता है इसका जो मौसा हो जाएगा उन सभी का गुणनफल हो जाएगा। यानी कि हम प्रक्रिया को कहाँ रोक देंगे, जब तक हमको कोई ऐसी संख्या ना मिले जिससे ये दोनों संख्या, नीचे वाली ये दोनों संख्याएँ कट जाए, तो हम नहीं काटेंगे अगर ऐसी नहीं मिलती है तो। और हमारा बाएँ तरफ के जितने गुणनखंड होते हैं इनका जो गुणनफल होगा वो इसका मौसा हो जाएगा। यानी मौसा कितना होगा, दो गुणे दो और गुणे तीन, दो दूना चार, तीन कितना हो जाएगा बारह। तो ये दोनों तरीके से आप इसका मौसा निकाल सकते हैं, ठीक है। आइए come to the next question. दो संख्याओं का गुणनफल, फिर से हम पुराना वाला जो फॉर्मूला हमने बताया आपको, क्या फॉर्मूला बताया, मौसा गुणे लौसा बराबर क्या होता है, संख्याओं का गुणनफल, संख्याओं का गुणनफल, या हम कह सकते हैं कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। तो देखो मौसा बच्चों कितना दिया है, बारह दिया है, हमको इसका लौसा नहीं पता है, गुणनफल कितना दिया है आठ सौ चौंसठ, बारह से काट दीजिए सीधे, तो बारह सत्ते चौरासी, बारह दूना चौबीस, इसका मतलब सीधे बच्चों आपका निकल गया लौसा कितना आ गया सेवेंटी टू। कौन सा ऑप्शन आपका सही है, ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए come to the next question बच्चों, ध्यान से देखिएगा। कभी भी याद रखना है, अगर लौसा का सवाल, कैसे हम जानेंगे कि किसी भी सवाल में लौसा निकालना है कि मौसा निकालना है, तो याद रखना अगर सवाल में कभी भी न्यूनतम शब्द का इस्तेमाल करता है, लघुत्तम शब्द का इस्तेमाल करता है, छोटी सी छोटी संख्या निकालने के लिए कहता है, तो हम समझ जाएँगे कि उस सवाल में हमें क्या निकालना है, लौसा निकालना है। लेकिन कई बार क्या करता है, लौसा के साथ हमें शेष बचाने के लिए कुछ कहता है। जैसे इस सवाल में कह रहा है कि 12, 20 और 24 द्वारा छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात करनी है जिसमें कितना शेष बचाना है, 8 शेष बचाना है। तो हम अगर इसकी पहचान करेंगे तो मैंने आपको बताया कि अगर किसी सवाल में छोटी से छोटी शब्द का प्रयोग करता है तो आप समझ जाना भाई कि उसमें क्या निकालना है, लौसा निकालना है, और इसके साथ हमें शेष बचाना है। तो इसकी कैटेगरी को हम समझ जाएँगे कि ये लौसा के साथ शेष का सवाल है। तो याद रखना है अगर लौसा के साथ शेष बचाना है तो पहले लौसा निकालेंगे और जो शेष बचाना होता है उसको इसमें क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। कब जोड़ेंगे, लास्ट में जोड़ते हैं, ठीक है ना। तो चलिए 12, 20 और 24 का हम सबसे पहले लौसा निकालेंगे। किससे कट जाएगा, चार से कट जाएगा, तो चार तिहाई बारह, चार पच्चीस बीस, चार छक्के चौबीस। अभी ये तीन से कट जाएगा, तीन एक कम तीन, पाँच उतार दिया, तीन दूना छः, तो इसका लौसा कितना हो गया। तो ऊपर के गुणनखंड, बाएँ तरफ के गुणनखंड और नीचे के सभी गुणनखंडों को हम गुणा कर देंगे तो इसका लौसा हमको मिल जाएगा। कितना होगा, चार तिहाई बारह, बारह पच्चीस साठ, साठ दूना एक सौ बीस, ठीक है। और जो संख्या हमको निकालनी है जिसके साथ हमें आठ शेष बचाना है, तो हम क्या करेंगे, इस 120 में उस शेषफल को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। कितना हो जाएगा आपका 128। कौन सा ऑप्शन बच्चों हमारा सही है, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है, 128।
Come to the next question देखिएगा बच्चों, फिर से एक बार फिर से हमारा पुराना सवाल हो गया। क्या होता है आपको मौसा गुणे लौसा, क्या कह रहा है? दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक क्रमशः दो और साठ है। यदि इन संख्याओं में एक दूसरे की तुलना में चौदह अधिक है तो छोटी संख्या ज्ञात। कहता है कि एक संख्या दूसरे की तुलना में चौदह अधिक है तो अगर एक संख्या यक्स मानेंगे तो दूसरे को क्या मानेंगे? यक्स धन चौदह, क्योंकि दोनों में चौदह का अंतर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपको पता है कि मौसा गुणे लौसा बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, हमने एक संख्या को यक्स माना है तो दूसरी संख्या को क्या मान लेंगे? यक्स धन चौदह। चलिए <coughs> तो दो गुणे साठ बराबर यक्स स्क्वायर धन चौदह यक्स या यक्स स्क्वायर धन चौदह यक्स धन सॉरी माइनस साठ दूना एक सौ बीस बराबर कितना हो जाएगा? ज़ीरो। अब यहाँ पे इसको हल करेंगे, देखो बीस छक्के एक सौ बीस होता है तो चौदह को लिख सकते हैं बीस यक्स माइनस छः यक्स माइनस एक सौ बीस बराबर ज़ीरो। इन दोनों में क्या कॉमन होगा? यक्स कॉमन होगा, क्या बचेगा? एक्स धन बीस। इसमें क्या कॉमन होगा? माइनस छः कॉमन होगा, क्या बचेगा? एक्स धन बीस बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से एक्स माइनस छः दोनों जगह से कॉमन हो गया, या एक्स धन बीस दोनों जगह से कॉमन हो गया, यहाँ कितना बचा एक्स और यहाँ कितना बचा माइनस छः इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ से एक्स के दो मान मिलेंगे, एक मिलेगा छः, एक मिलेगा माइनस बीस। तो माइनस बीस को आप अग्राह मान लीजिए, तो यहाँ पे हमारा जो रिजल्ट आएगा वो that is क्या, एक्स इक्वल टू सिक्स आएगा। तो छोटी संख्या हमारा छः हो जाएगा और बड़ी संख्या छः धन चौदह यानी कि बीस हो जाएगा। तो हमसे क्या पूछ रहा है कि छोटी संख्या ज्ञात करिए, तो बिल्कुल क्लियर है कि छोटी संख्या हमारी क्या है बच्चों, सिक्स है। चलिए come to the next question. ये देखिएगा, ये सारे प्रश्न उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा ये 2019 में ये सवाल पूछा गया है। इसी तरह से पिछला वाला सवाल जब पूछा गया है उसकी डिटेल वहां पे लिखी गई है, आप इसको चेक कर सकते हैं। देखिए प्रश्न नंबर आठ देखिएगा, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्त क्रमशः दो और बहत्तर है। बड़ी संख्या छोटी संख्या के दोगुने से दो अधिक है। तो मान लीजिए क्या है, छोटी संख्या को आपने यक्स माना तो बड़ी संख्या क्या होगा, बड़ी संख्या इसके दोगुने से कितना अधिक है, दो अधिक है। यानी कि एक संख्या अगर यक्स होगा बच्चों तो दूसरी संख्या कितना हो जाएगा, टू यक्स प्लस टू हो जाएगा। ठीक है, तो फॉर्मूला नोट करेंगे क्या होता है, लौसा गुणे मौसा। देखो आप देखो ज़्यादातर सवाल जो उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा में पूछा गया है, जो विगत वर्षों में पूछा गया है, उसमें मैक्सिमम जो सवाल है वो लौसा गुणे मौसा बराबर संख्याओं के गुणनफल के आधार पर पूछे गए हैं। ठीक है, तो इन क्वेश्चन को आप थोड़ा सा एक बार जरूर देख लीजिएगा, जो विगत वर्ष के प्रश्न हो ये बिल्कुल आईने की तरह से काम करेगा आपके लिए और आपके सफलता में बहुत बड़ी भूमिका निभाने जा रहा है। तो टू एक्स स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा, टू एक्स, यहाँ पे कितना हो गया two x square plus two x minus एक सौ चौवालीस बराबर जीरो। दो से कॉमन करके भाग दे दीजिएगा तो एक्स स्क्वायर धन एक्स माइनस दो सत्ते चौदह, दो दूना चार, ठीक है। अब यह क्या होगा, इसका गुणनखंड करिए तो बहत्तर को क्या लिख सकते हैं, नौ गुणे आठ लिख सकते हैं, और नौ में से आठ घटाएँगे तो कितना बचेगा, एक मिलेगा। तो हम यक्स को बच्चों लिख सकते हैं नौ यक्स माइनस आठ यक्स माइनस बहत्तर बराबर जीरो। इन दोनों में यक्स कॉमन कर देंगे, क्या बचेगा, एक्स धन नौ बचेगा। आठ कॉमन करेंगे क्या बचेगा, एक्स धन नौ बचेगा बराबर जीरो। तो दोनों जगह से एक्स धन को नौ, एक कॉमन फैक्टर मिल गया, क्या बचा, एक्स माइनस आठ बराबर जीरो। तो एक्स का मान एक आठ आ गया, एक क्या हो गया, माइनस नौ। तो निगेटिव वाली वैल्यू को छोड़ देते हैं, एक्स की वैल्यू क्या आ गई, आठ। हमें कौन सी संख्या ज्ञात करनी थी बच्चों, हमें ज्ञात करनी थी छोटी संख्या, यानी हमारा उत्तर मिल चुका है option number C that is equal to eight. चलिए come to the question number nine, बहुत आसान सा सवाल है, आपको बावन, अठहत्तर और एक सौ छप्पन का लौसा निकालना है। तो सबसे पहले आप देखो ये सारी संख्या आप देखोगे ना तो आपको बड़े आसानी से समझ में आएगा कि तेरह से कट रहा है, तेरह चौको बावन, तेरह छक्के अठहत्तर और तेरह कम तेरह दूना छब्बीस। अभी देखो ये किससे कट रहा है, दो से कट रहा है, तो दो दूना चार, दो तिहाई छः और दो छक्के बारह, ठीक है। हमको लौसा निकालना है तो अभी दो और छः भी कट जाएगा, दो एक कम दो, तीन उतार दिया, दो तिहाई छः। अब ये तीन से कट जाएगा, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, <coughs> तो इसका लौसा कितना हो गया, सारे गुणनखंडों को हम गुणा कर देंगे, तेरह गुणे दो गुणे दो गुणे तीन कितना हो जाएगा, तेरह दूना छब्बीस, तीन दूना छः, छः चार छत्तीस का छः, हाथ में आया तीन, छः दूनी बारह, तीन पंद्रह। कितना आंसर हमारा हो गया, एक सौ छप्पन। कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों, ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस ये है, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2018 में ये प्रश्न पूछा गया है। आपसे पूछा गया है 160, 720 और 400 का मौसा निकालना है। तो देखो एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है, 10 से कट रहा है ना संख्या सारा, तो 10 से पहले काट दो, 10 से काट करके छोटा कर दो, हो गया ये। अभी किससे कटेगा ये, तो आप देखोगे ये आपका कट रहा है 8 से कट रहा है, आठ दूनी सोलह, आठ नौ बहत्तर, आठ पच्चीस चालीस। अब ध्यान से देखिएगा, जब भी मैंने आपको बताया कि मौसा के केस में हमको सिर्फ इतना देखना होता है कि तीनों संख्याएँ किस संख्या से कट जा रही है। अगर दो संख्याएँ हैं तो दो संख्या के बारे में विचार करेंगे कि किस संख्या से कट जा रही है। तो दो नौ और पाँच, अब ऐसी कोई संख्या नहीं है जिससे तीनों के तीनों कटेंगी, तो हमारा मौसम मिल चुका है बच्चों। हमारा मौसम क्या हो गया, बाएँ तरफ के जो दोनों ये फैक्टर होते हैं हम इनका मल्टीप्लाई करेंगे, दस बटे कितना हो गया, अस्सी हो गया। समझ में आ रहा है कौन सा ऑप्शन हमारा हो गया, सी ऑप्शन हमारा हो गया, ठीक है। तो ये लौसा और मौसा के सवाल थे जो विगत वर्षों के उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा में पूछे गए हैं, 2018, 2019, 2020 की परीक्षा में। आइए अब इसी के साथ साथ हम एक टॉपिक और लेके चलते हैं, अनुपात और समानुपात से विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों का संपूर्ण हल अब देखेंगे। अनुपात और समानुपात का सवाल।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो इसके बाद से एक और सीरीज हम लेकर के आएँगे। जितने भी चैप्टर्स हमारे हैं उन सभी चैप्टर्स के का जो एक अवधारणात्मक जो एक लेक्चर होता है उसको हम लोग लेकर के आएँगे ताकि आपको बहुत आसानी से सारे चैप्टर समझ में आ सके। चलिए यहाँ पर देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे कह रहा है कि दस यक्स धन पाँच अनुपाते बयालीस यक्स धन आठ, ये जो वैल्यू है ये पाँच बटे आठ का त्रिघात है। त्रिघात मतलब तीन घात यहाँ पे लगाएँगे, ठीक है। तो दस यक्स धन पाँच बटा बयालीस यक्स धन आठ बराबर पाँच का तीन घात कितना होगा एक सौ पच्चीस, आठ का तीन घात कितना होगा पाँच सौ बारह। अब गुणा करिएगा पाँच सौ बारह जीरो यक्स धन पाँच दूनी दस का जीरो, हाथ में आए एक, पाँच एक कम पाँच एक छः, पाँच पच्चीस पच्चीस सौ साठ बराबर। <coughs> यहाँ पे गुणा करिएगा ध्यान से, तो बयालीस और 125 का गुणा करेंगे तो बयालीस और 125 का गुणा करेंगे तो यहाँ पे कितना होगा, ये आपका आएगा पाँच हज़ार दो सौ पचास यक्स धन, और ये हो गया आठ पंचालीस का जीरो, आठ दूनी सोलह चार बीस, आठ एक कम आठ दो दस, ठीक है। अब यहाँ पे सौ बार सौ इक्यावन सौ बीस यक्स माइनस, अच्छा इन दो इसको इधर एक तरफ लेके आइए, सॉरी यहाँ पे इसको हम क्या करेंगे, इरेजर से इसको पहले हटा देते हैं, ठीक। चलिए तो ये आपका हो गया बावन सौ पचास यक्स माइनस इक्यावन सौ बीस यक्स बराबर पच्चीस सौ साठ माइनस एक हज़ार, कितना होगा ज़ीरो, पाँच में से दो जाएगा तीन, दो में से एक जाएगा एक सौ तीस यक्स बराबर ज़ीरो छः, यह आपका हो गया पाँच, दो में से एक जाएगा एक, कितना हो गया जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तेरह कम तेरह दूना छब्बीस, एक्स का मान कितना आ गया बारह। अब आपको क्या निकालना है, इस यक्स के तीन घात का मान आपको निकालना है। तो यक्स का तीन घात कितना होगा, बारह का तीन घात यानी बारह गुणे बारह गुणे बारह, बारह का घन कितना होता है आप लोग को ये याद होना चाहिए, कितना होता है सत्रह सौ अट्ठाईस। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही है बच्चों, ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है। चलिए उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि यहाँ पे देखिएगा एक क्वेश्चन दिया है कि टू एक्स धन तीन अनुपाते पाँच एक्स धन चार, तीन अनुपात चार का त्रिघात अनुपात है, यानी कि हम कह सकते हैं टू एक्स धन तीन अनुपाते पाँच एक्स धन चार बराबर ये तीन बटे चार के तीन घात के अनुपात के बराबर है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। टू एक्स धन तीन अनुपाते पाँच एक्स धन चार बराबर तीन का तीन घात कितना होगा, तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, चार चौको सोलह चौको चौंसठ, गुणा करते हैं तो चौंसठ दूना कितना होगा एक सौ अट्ठाईस एक्स धन चौंसठ तिया तीन चौको बारह का दो, हाथ में आए एक, तीन छक्का अठारह एक उन्नीस, कितना हो जाएगा? चौंसठ तिया एक सौ बानवे बराबर। पाँच सत्ते पैंतीस का पाँच, पाँच दूनी दस, तीन तेरह, एक सौ पैंतीस यक्स धन सत्ताईस सौ को कितना होता है? एक सौ आठ। कुछ चीज़ें आपको याद भी होनी चाहिए ना। एक सौ पैंतीस यक्स माइनस एक सौ अट्ठाईस यक्स बराबर एक सौ बानवे माइनस एक सौ आठ, कितना बचेगा? तो पंद्रह में से आठ जाएगा सात, बारह में से बारह जाएगा ज़ीरो, सेवन यक्स बराबर। यहाँ पे कितना बचेगा? बारह में से आठ जाएगा चार, यहाँ बचेगा आठ, तो एक्स बराबर कितना होगा? सात से काटिए, सात एक कम सात और सात दूनी चौदह, एक्स का मान क्या मिल गया? बारह। हमें क्या निकालना है? एक्स के घात दो का मान निकालना है। तो एक्स का घात दो कितना होगा? बारह का घात दो कितना होगा? तो एक्स का घात दो बराबर हो जाएगा बारह बारह जा एक सौ चौवालीस। ये हमारा ऑप्शन कितना हो गया? एक सौ चौवालीस। कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन हमारा क्या है? सी सही है। चलिए come to the next question, ध्यान से देखिएगा। ए बी और सी इनका मिला करके ग्यारह सौ बावन रुपये का नुकसान हुआ। किस अनुपात में? सात अनुपाते आठ अनुपाते नौ में। तो अगर हम इसको अनुपात की भाषा में बात करेंगे तो इनका कुल नुकसान कितना हुआ? तो इसको अनुपाती योग निकालते हैं। याद रखना, ऐसे सवालों में अनुपाती योग के द्वारा सवाल आसानी से लग जाता है। तो नौ आठ सत्रह, सत्रह और सात कितना हो गया? चौबीस। तो अगर हम इसको अनुपात की भाषा में कहेंगे तो इनको सभी का जो नुकसान हुआ वो चौबीस यूनिट का नुकसान हुआ है। अब देखो इसमें ए का नुकसान कितने यूनिट का हुआ है? सात यूनिट का। कितने में से? चौबीस यूनिट में से। तो कितने में से नुकसान ज्ञात करना है? ग्यारह सौ बावन में। तो ए का जो नुकसान होगा वो कितना होगा? सात बटा टोटल नुकसान गुणे एक सौ बावन। तो यहाँ पे भाग दे दीजिएगा <coughs> तो चौबीस चौक को छियानवे हो जाएगा। तो पंद्रह चार उन्नीस, एक सौ बानवे हो गया और चौबीस बटे एक सौ बानवे कितना हो गया? सत बटे छप्पन का छः, हाथ में आए पाँच, सात चौको अट्ठाईस और पाँच कितना हो जाएगा? तैंतीस। कितने रुपए का ए का नुकसान होता है? ए का हिस्से का नुकसान क्या है? तीन सौ छत्तीस रुपये का इसका क्या है नुकसान। कौन सा ऑप्शन सही है हमारा? ऑप्शन नंबर ए सही है, बिल्कुल सही। आप लोग भी लगाते रहिए जिनको समझ में आ रहा है। देखिएगा अब ए और बी दो जन है, दोनों के बीच में कैंडी, कैंडी का जो अनुपात बांटा गया है वो कितना है? चार अनुपात नौ का है। उनतालीस कैंडी, टोटल कैंडी कितनी है? उनतालीस कैंडी है। अगर इसको अनुपात की भाषा में कहें तो टोटल कैंडी कितनी है? तेरह कैंडी है। अब हमको निकालना है कि बताइए बी को ए से कितनी अधिक कैंडी मिलती है। बताइए बी को ए से कितनी अधिक कैंडी मिलती है। तो ए को कितनी कैंडी मिली? तो ए को मिली चार कैंडी, कितने में से? तेरह कैंडी में से। और टोटल कैंडी कितना है? उनतालीस है। तो तेरह तिया उनतालीस, चार तिया कितना हो गया? बारह। अब बी का हिस्सा निकाल लीजिए। तो बी को कितने कैंडल मिली? नौ कैंडी मिली। अनुपाती योग कितना है? तेरह है। और वास्तविक कैंडियों की कुल संख्या कितना है? उनतालीस है। तो तेरह तिया उनतालीस, नौ त्रि कितना हो गया? सत्ताईस। तो देखिएगा यहाँ पे ए को बारह कैंडी मिली हुई है ए को बारह कैंडी मिली हुई है, बी को सत्ताईस कैंडी मिली हुई है, तो दोनों को कैंडियों का अंतर कितना है? तो सत्ताईस माइनस बारह बराबर सात में से दो जाएगा पाँच, दो जाएगा पाँच, सात में और दो में से एक जगह कितना हो गया? दोनों कैंडियों का, यानी बी को ए से कितने अधिक कैंडी मिली है? पंद्रह कैंडी उसको क्या मिली है? अधिक मिली है। चलिए come to the next question, फिर से देखिएगा एक सवाल दिया हुआ है, x अनुपात y बराबर चार अनुपात पाँच, तो सात यक्स धन छः वाई बराबर उनतीस दिया हुआ है, सात यक्स धन छः वाई का मान उनतीस दिया हुआ है, तो y का मान निकालना है। तो y का मान निकालना है तो हम कोशिश करेंगे बच्चों कि यहाँ से x का मान निकालें। तो ये देखो इसका मतलब क्या हुआ, x बटे y बराबर चार बटा पाँच, तो x का मान कितना होगा? चार वाई बटा पाँच। हम क्या करेंगे इसमें x का मान y के पदों में हम रख देंगे, तो सात गुणे चार वाई बटा पाँच धन छः वाई बराबर कितना हो गया? उनतीस हो गया। तो सात चौक को अट्ठाईस वाई धन, इसको बटा एक मानेंगे तो छः पचे तीस वाई बटा पाँच बराबर कितना हो गया? उनतीस हो गया। This implies that अंठावन वाई बराबर पाँच गुणे कितना हो गया? उनतीस। उनतीस से काटेंगे दो बार में कटेगा, y का मान कितना आ गया? पाँच बटा दो। पाँच बटा दो का मतलब कितना हो गया? दो दशमलव पाँच हो गया। तो इस सवाल में y का मान क्या हो गया? दो दशमलव पाँच। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या है? बिल्कुल सही है। चलो बच्चों come to the next question, देखे दिया है क्या हुआ है, यदि चार बटे पाँच अनुपात बारह अनु बारह बटे दस समानुपात यक्स बटा छः अनुपात नौ बटा दो, तो यक्स का मान ज्ञात करिए। तो आपने समानुपात पढ़ा हुआ है। समानुपात का मतलब क्या होता है कि यदि दो अनुपात आपस में बराबर हो, मान लीजिए अगर पहला अनुपात कोई दिया हुआ है और कोई दूसरा अनुपात दिया हुआ है, तो दोनों अनुपात अगर आपस में बराबर, जैसे मान लीजिए हमने लिखा दो बटा चार और चार बटा आठ, तो दो बटे चार का भी मान एक बटा दो होता है, चार बटे आठ का भी मान एक बटा दो होता है, यानी दोनों अनुपात आपस में क्या है? बराबर है। तो इसी को कहा जाता है दो अनुपात चार बराबर चार अनुपात आठ। तो इसी को समानुपात के रूप में लिख देते हैं चार अनुपात आठ, यानी कि यह आपका क्या हो गया, इसको क्या कहा जाएगा? समानुपात कहा जाएगा। समानुपात की एक बहुत विशेष खासियत होती है कि इसमें चार पद होते हैं, दो मध्य पद होते हैं और इसमें दो जो होते हैं वो क्या होते हैं? बाह्य पद होते हैं। तो समानुपात की खासियत होती है कि बाह्य पदों का गुणनफल क्या होता है बच्चों, आपको पता होगा, बाह्य पदों का गुणनफल बराबर होता है मध्य पदों का गुणनफल। समझ में आ रहा है? बाह्य पदों का गुणनफल बराबर क्या होता है? मध्य पदों का गुणनफल। तो चलिए यहाँ पे फिर से लिखते हैं इसको, चार बटा पाँच अनुपात बारह बटा दस समानुपात यक्स बटा छः अनुपात नौ बटा दो। तो क्या होगा? बाह्य पदों का गुणनफल मध्य पदों के गुणनफल के बराबर होगा, यानी बारह बटा दस गुणे एक्स बटा छः बराबर चार बटा पाँच गुणे नौ बटा कितना हो जाएगा? दो। तो काटिएगा, छः कम छः दूनी बारह हो गया, पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस हो गया, दो से दो भी कैंसिल हो गया, और दो एक कम दो, दो दूना कितना हो गया चार। तो x का मान कितना हो गया, नौ दूनी अट्ठारह हो गया, ठीक है। X का मान कितना हो गया, नौ दूनी अट्ठारह। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है? ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। श्रीमती सिंह के परिवार का मासिक बचत और व्यय का अनुपात, देखो ध्यान से, यहाँ पे बचत और व्यय का अनुपात कितना दिया हुआ है, तीन अनुपात आठ दिया है। श्रीमती सिंह कोई है, इनके परिवार का मासिक बचत और व्यय का जो अनुपात है वो कितना है, तीन अनुपात आठ है। परिवार की आय कितनी थी, सत्ताईस हजार पाँच सौ। देखो ध्यान से, सत्ताईस हजार पाँच सौ आय थी। अगर हम यहाँ पे बचत और व्यय का टोटल अनुपात यहाँ से निकालेंगे, जो टोटल संख्या वो कितना है, ग्यारह है। तो उनको इसकी हम इसकी बचत को निकालिए। तो आप देखो बचत का भाग कितना है, तीन है। टोटल आय कितनी है, अनुपाती योग कितना है, ग्यारह है। और टोटल वास्तविक जो इनकम है वो सत्ताईस हजार कितना है, पाँच सौ। तो काटते हैं, देखते कटता है, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पचे पचपन, कितना हो गया, पच्चीस तिहाई पचहत्तर सौ। यानी कि इनकी जो बचत है वो कितना है, पचहत्तर सौ रुपये है। और ये पचहत्तर सौ रुपये हर महीने की बचाती हैं। तो अगर ये पूछा जाए कि इनका खर्चा कितना है, तो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ में से जो इनकी बचत है वो उसको निकाल दीजिएगा, यानी कि यह महीने की बीस हज़ार रुपया क्या करती हैं, खर्च कर देती हैं। चलिए come to the next question. कह रहा है दो सौ चौंसठ एक संख्या है, इसको इकतीस अनुपात तेरह में बांटा गया है। तो अनुपाती योग निकाल लीजिएगा, तीन और एक चार, तीन और एक चार, कितना हो गया, चौवालीस। अब देखो बच्चों, इकतीस अनुपात तेरह में छोटा भाग कौन सा है, तेरह है, कुल भाग कितना है, चौवालीस है, और वास्तविक जो टोटल है वो कितना है, दो सौ चौंसठ है। तो छोटा भाग का मान कितना होगा, कितना होगा, काटेंगे चार से, इसको ग्यारह से काटिए तो ग्यारह चौको चौवालीस, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह चौको चौवालीस, चार एक कम चार छक्के चौबीस, कितना हो जाएगा, तेरह छक्के अठहत्तर। यानी छोटे भाग का मान कितना होगा, तेरह छक्के अठहत्तर। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है, बी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है। ये देखिएगा उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2018। देखिए एक बात समझ लीजिएगा, अगर आप परीक्षा देने जा रहे हैं तो लास्ट ईयर के पेपर को खंगाल करके जाइए, बहुत आपकी हेल्प होने वाली है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। इसमें यह भी आपका उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2018 में पूछा गया सवाल है। पंद्रह अनुपात यक्स समानुपाते पाँच अनुपात कितना है, वाई दिया हुआ है, ठीक है। तो ये भी एक समानुपात है। मैंने क्या बताया कि बाह्य पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल होता है, यानी पंद्रह वाई बराबर कितना होगा, एक्स गुणे पाँच। क्लियर है। तो यहाँ पे आप एक्स एक तरफ रखने दीजिए, वाई को उधर लेके आइए तो बटे में आ जाएगा, पंद्रह इधर है, पाँच को उधर लेके जाइए तो ये बटे में चला जाएगा। यानी कि जब एक संख्या दूसरी तरफ जाता है तो वो बटे में चला जाता है। तो कितना होगा, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच एक कम पाँच, कितना होगा, तीन बटा एक। तो एक्स अनुपात वाई बराबर कितना हो गया, थ्री रेशियो वन। कौन सा ऑप्शन हमारा सही है बच्चों, ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही है। चलिए come to the next question.
उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2018 में यह प्रश्न पूछा गया है। क्या है? X अनुपात नौ समानुपात पाँच अनुपात वाई, तो आपको मान किसका निकालना है? एक्स वाई। अब मैंने आपको समानुपात के सवाल बताए हैं कि अगर कोई समानुपात होता है तो बाह्य पदों का जो गुणनफल होता है वो मध्य पदों के गुणनफल के बराबर होता है, यानी x into Y बराबर नौ गुणे पाँच, तो एक्स वाई बराबर कितना हो जाएगा? पैंतालीस। देखिएगा ये सारे सवाल थे जो आपके लास्ट ईयर के पेपर में क्या किए गए हैं, पूछे गए हैं। चलिए एक क्वेश्चन और देखे दिया हुआ है, चौरासी है, इसको किस अनुपात में बांटा गया है? पाँच अनुपात नौ के। तो पाँच अनुपात नौ के अनुपात में बांटा गया, इसका अनुपाती योग निकाल लीजिए, कितना होगा? चौदह हो जाएगा। अब इसमें बड़ा भाग कौन है? अगर मैं आपसे पूछूं कि पाँच अनुपात नौ अगर शेयर है, दो शेयर है, तो इसमें बड़ा कौन है? नौ है। तो बड़ा भाग का अगर वास्तविक वैल्यू निकालना है तो अनुपात में बड़ा कौन है? नौ है। टोटल कितना है? अनुपाती योग चौदह है। कितने, कितना इसका संपूर्ण भाग किसको बांटा गया है? चौरासी को बांटा गया है। तो चौदह छक्के चौरासी, नौ छक्के कितना हो जाएगा? चौवन आपका हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, thanks for watching. Subscribe कर दीजिएगा चैनल। अगला वीडियो प्रतिशत और लाभ का होता है, सारे पेपर को जरूर देख के जाइएगा, आपकी ज़रूर मदद मिलने वाली है। हम कोशिश करेंगे कि कम से कम एक अच्छा रिवीजन आपका हो जाए। धन्यवाद।